Bigg Boss season 18 के घर में मिल गया नया टाइम गॉड। टाइम गॉड बनते ही आखिर क्यों अविनाश की हुई विवेन और करणवीर के बीच बड़ी लड़ाई। बिग बॉस ने लगाया आग। तो इस वीडियो के साथ आप भी बने रहिए अंत तक। दोस्तों, बिग बॉस के घर में नया टाइम गॉड का चुनाव हो चुका है, जहां चार कंटेंटर चुम, श्रुतिका और साथ ही साथ रजत दलाल के बाद avinashmishra, ये चार कंटेंटर थे जो टाइम गॉड बनने के लिए दावेदार थे। लेकिन कैसे मारा अविनाश ने बाजी, क्यों ईशा ने लगाया पूरा जोर और विवेन और करण पर फूटा avinashmishra का गुस्सा। दोस्तों, Bigg Boss सीजन 18 के घर में टाइम गॉड का टास्क खत्म हो चुका है। टाइम गॉड का टास्क खत्म होते ही घर में हुई है बड़ी लड़ाई। घर में बन चुके हैं नए time god avinashmishra। Bigg Boss ने अनाउंस किया है कि आज से घर की पूरे वीकेंड तक avinashmishra जो है वो कार्यकाल संभालेंगे और टाइम गॉड की गद्दी पर राज करेंगे। लेकिन इतना आसान नहीं होगा अविनाश के लिए, क्योंकि अविनाश के सामने हैं दो बड़े दिग्गज karanveermehra और viviandsena। avinashmishra ने सबसे ज़्यादा बीबी करेंसी जीतकर, जहां eishasingh ने शाम दाम दंड भेद पूरी जोर लगा दिया कि वो अविनाश को टाइम गॉड बनाए। यहां पर ईशा ने कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि वो पॉजिटिवनेस दिखाया है अविनाश के लिए, जो लगातार फैंस देखना चाह रहे थे, और इसी से नाराज हुए viviandsena। Vivian नहीं चाहते थे कि बने अविनाश टाइम गॉड। दरअसल सबसे ज़्यादा करेंसी होने के बाद अब अविनाश को टाइम गॉड का अनाउंसमेंट हो चुका है, जिसके बाद अविनाश काफ़ी ज़्यादा खुश हुए। अविनाश ने कहा कि मेरा सपना फाइनली पूरा हो चुका है, मैं बिग बॉस के घर में इसी चीज़ से महरूम रह रहा था, मुझे लग रहा था कि मैं टाइम गॉड बनूंगा या नहीं बनूंगा, क्योंकि जिस तरीके से गेम जा रहा है भाई साहब वीकेंड के वॉर पे तो पूरे तरीके से करणवीर की तारीफ हो गई और viviandsena को कुछ नहीं बोला और हमें लगा दी थी क्लास। लेकिन अब avinashmishra काफ़ी खुश हैं कि बन चुके हैं घर के नए टाइम गॉड। लेकिन बिग बॉस ने क्यों दिया अविनाश को सबसे बड़ा झटका? दरअसल बिग बॉस ने कहा कि राशन जितने भी पड़े हैं घर में वो सारे ही राशन को स्टोर रूम में रख दिया जाए और इस राशन को लेने के लिए अविनाश तुम्हें करनी होगी जी तोड़ मेहनत। जिसके बाद बिग बॉस ने बुलाया कन्फेशन रूम में और अविनाश की खोल दी विवेन और करणवीर के सामने पोल। दरअसल avinashmishra बन चुके हैं घर के नए टाइम गॉड, जिसके बाद बिग बॉस ने राशन टास्क के लिए avinashmishra को कन्फेशन रूम में बुलाया। कहा, अविनाश फाइनली तुम्हें भी वो मौका मिल गया जिसका तुम बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। जी बिग बॉस, मुझे ये मौका मिला है, मैं बहुत खुश हूँ। अविनाश ने कहा कि इसमें ईशा का बहुत बड़ा हाथ रहा है और मैं ईशा की, ईशा का ये जो मेरे लिए जो उन्होंने जो साथ निभाया, जो दोस्ती निभाई है, उससे मैं याद रखूंगा। बिग बॉस ने कहा कि अविनाश, अब जब तुम टाइम गॉड तो बन चुके हो, लेकिन ये जो राशन है जो स्टोर रूम में रखे गए हैं ये होगा तुम्हारे हाथ में और तुम दोगे घर वालों को, लेकिन ये इतना आसान नहीं होगा। आखिर क्यों बिग बॉस ने खेला बड़ा गेम? दरअसल दोस्तों, बिग बॉस चाहते हैं कि विवेन, अविनाश और करणवीर मेहरा, इन तीनों में बड़ी लड़ाई हो और टीआरपी हो छप्पर फार। यही वो बड़ी वजह है कि avinashmishra को बिग बॉस ने कहा कि इसके लिए जिसे तुम घर में समझते हो टॉप टू कंटेस्टेंट, उनसे तुम्हें कहीं ना कहीं एक, अ, रियलिटी चेक मांगना होगा कि क्या वाकई में वो तुम्हें नीचा दिखाना चाह रहे हैं, उनसे करनी होगी तुम्हें बड़ी लड़ाई। अविनाश ने कहा कि बिग बॉस, मैं टाइम गॉड बनने के लिए, बिग बॉस की ट्रॉफी जीतने के लिए किसी भी हद तक जा सकता हूं, क्योंकि यहां पर सभी लोग देखा जाए तो ट्रॉफी ही जीतने आए हैं। विवियन डिसेना कितना ही अच्छा बन रहे हो, लेकिन विवियन भी ट्रॉफी जीतना चाहते हैं। इन दी एंड विवियन ने भी मुझे ईशा को यूज़ ही किया है, तो मैं दोस्ती से ऊपर रखता हूं ट्रॉफी को, मैं दोस्ती से ऊपर रखता हूं टाइम गॉड के कार्यकाल को। तो बिग बॉस आप पूरा भरोसा रखिए, मैं पूरा वो जोरों शोरों से जोर लगा दूंगा कि किसी भी तरह से राशन जो है वो सभी को मिलना चाहिए, और राशन में अगर कहीं से भी कटौती होती है तो मैं उसकी बैंड बजा दूंगा जिसकी वजह से हो रही है। और बिग बॉस ने ये बात जो है वो बता दिया है अविनाश की, करणवीर और विवियन डिसेना को। कन्फेशन रूम से आते ही विवियन डिसेना और karanveermehra भड़क उठे हैं अविनाश पर। विवियन ने कहा कि अविनाश तू टाइम गॉड तो बन गया है, लेकिन तूने मेरा दिल तोड़ दिया। मैं तेरे लिए लॉयल था, मैंने हमेशा ही तुझे अपना भाई माना, छोटे भाई की तरह मैंने हमेशा तेरी केयर की, तुझे और ईशा में मैंने कभी फर्क नहीं किया, लेकिन तू क्या टाइम गॉड बनते ही तूने अपनी असली औकात दिखा दी। जब तूने मुझे नॉमिनेट किया था तब भी मैं तुझे कुछ नहीं बोला, क्योंकि मुझे लग रहा था कि यहाँ पर अविनाश हर्ट हुआ है, अविनाश को कहीं ना कहीं सेकंड या कैरेक्टर समझा जा रहा है, जिसके चलते अविनाश जो है वो अपने आप को सुपीरियर समझ रहा है। अविनाश समझता है कि वो टॉप पर है। अविनाश को ऐसा लगता है कि आखिर विवेन और करण में ऐसा क्या है जो मेरे में नहीं है, आखिर मैं टॉप पर क्यों नहीं हूं, मैं क्यों टॉप टू के लिस्ट में नहीं हूं। यही बात कल करणवीर के साथ भी कहते नजर आए थे avinashmishra कि वो ट्रॉफी के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। और याद रहे karanveermehra ने साफ कह दिया था कि भाई अगर तुझे आगे जाना है ना तो सबसे पहले तो ये दोस्ती तोड़, यानी कि करणवीर ने आग लगा दी है विवेन, विवेन ईशा और विवियन डिसेना, ईशा और avinashmishra की दोस्ती के बीच में। अब दोस्ती तो टूट चुकी है, बिखर चुकी है, लेकिन अविनाश ने ये जो कदम उठाया है उसके बाद सबसे बड़ा झटका लगा है। नाराज हुए हैं विवियन डिसेना क्योंकि विवियन हर्ट हुए हैं। विवियन ने कहा कि मैं हमेशा ही इन्हें अपना दोस्त मानता था, लेकिन ये आस्तीन के सांप निकले हैं। वेल, अब टाइम गॉड बनते ही जो बड़ा फैसला लिया है अविनाश ने, इस पर आपका क्या है opinion, let me know in the comment box. और इसी तरीके की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।